आ सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपके समक्ष महर्षि पतंजलि द्वारा रचित योग सूत्र ग्रंथ के तीसरे अध्याय, जिसे विभूति पाद भी कहते हैं, के सैतालीसवें सूत्र की व्याख्या करने जा रहा हूं। यह सैतालीसवां सूत्र कह रहा है, ग्रहण स्वरूप अस्मिता अन्वयार्थ अर्थत्व संयमादि इंद्रिय जय। अर्थात ग्रहण स्वरूप अस्मिता अन्वय और अर्थत्व में संयम करने से इंद्रिय जय होता है। तो ये जो पांच चीजें बताई गई हैं, ग्रहण, स्वरूप, अस्मिता, अन्वय और अर्थत्व, इनको समझ लेते हैं, फिर इंद्रिय जय की बात होगी, ये उसका परिणाम होगा। ग्रहण का अर्थ होता है जब हमारे इंद्रियां अपने विषय को, जैसे कि आंख है तो रूप को, कान है तो शब्द को, नाक है तो गंध को, और रसना है तो स्वाद को, और त्वचा है तो स्पर्श को, या मन है तो विचारों को, यह जो है ये ये जो विषय है इसके, तो इसको जब इससे संबंध जब बना ले, इसको ग्रहण कर ले, पकड़ ले, तो इसको ग्रहण कहा जाता है, इसके साथ संबंध बना लेने को। और इसमें जो वह होता है कि अब यह जो, जो जिस विषय को इसको इसको पकड़ने के लिए जो हमारे यहाँ से जो ऊर्जा निकलती है, यानी इन इंद्रियों से भी ऊर्जा निकलती है, इन इंद्रियों के वे सब गुण हैं, इन इंद्रियों की वह शक्ति है, तो इसकी शक्ति और जो विषय है उसकी शक्ति, इन दोनों का आपस में संबंध होता है, क्रिया प्रतिक्रिया होती है। तो जो क्रिया प्रतिक्रिया होती है और जो संबंध बनते हैं, तो वह जो संबंध जब बनेगा, यहाँ से इंद्रियाँ जब निकलेगी, इंद्रियों की माने शक्ति जब निकलेगी और उसकी शक्ति का जब संबंध बनेगा तो वह जो विषय है वह ग्रहण कर दिया जाएगा। तो यह जो इंद्रियों की जो शक्ति का वो होना है, वह उसका स्वरूप होता है। <clears throat> उसको जो स्वरूप कहते हैं, जो इसका दूसरा है, यानी वह इंद्रियों का वह एक चरित्र है, वह उसका एक शक्ति है, उसकी एक कार्य प्रणाली है। तो उस कार्य प्रणाली के तहत जैसे कि आंख का जो है नेतृत्व है, नेत्र का नेतृत्व है कार्य प्रणाली, नाक का घ्राण का घ्राणत्व है, तो इस तरह से जो इसकी शक्ति है उसका संबंध बन जाना, वह उसका स्वरूप कहलाता है। अब इसके बाद है अस्मिता। अस्मिता यानी यह जो इंद्रियाँ हैं, ये ये आखिर हैं किसकी वजह से? तो इन इंद्रियों के उत्पन्न होने में हमारे अहंकार का रोल है। यहाँ पर कुछ लोग ऐसा समझते हैं कि अहंकार का घमंड के अर्थ में लेते हैं, ऐसा नहीं समझना है। अहंकार का यहाँ घमंड के अर्थ में नहीं है। अहंकार का मतलब अहम का आकार, यानी स्वयं का आकार, हमारा आकार क्या है, जो हमारा जो भौतिक स्वरूप है, इसका जो आकार होता है, यानी जहां से यह अपने आकार को ग्रहण करना स्थूल रूप से शुरू कर देता है, जो कि हम लोग समझ सकते हैं, जिसको जिसको महसूस कर सकते हैं, तो वह अहंकार होता है। तो वह जो अहंकार है वही हमारी अस्मिता है, उसके कारण जो है हम सजग रहते हैं अपने लिए। तो यहाँ पर जो है इंद्रियों का जो कारण है, जिसके कारण इंद्रियां उत्पन्न हुई हैं, यानी इंद्रियां अहंकार के कारण ही उत्पन्न हुई हैं। तो अब वह अहंकार, यानी आप समझ सकते हैं कि हमारे अस्तित्व का वह सूक्ष्म स्वरूप, जो कि अब हम अब हमें ऐसा लगता है कि अब यह जो हमें ऐसा आकार देगा जिससे कि हम अलग हो सकते हैं, हम कह सकते हैं कि यह आकार मानव का आकार लेगा। वहां से जो हमारा अंतर आता है वह अहंकार कहलाता है। अगर कोई और आकार ले लेता है, सुअर का आकार ले लेता है, या अभी वह एक गेंद के आकार का है, तो वह एक अलग आकार हो गया। जब यह मानव का आकार धारण करता है हमारा स्वरूप। तो इस तरह का जब स्वरूप धारण करता है, जो कि हमारे मानव का आकार है, या यह जो है मानव के आकार का प्रिकर्सर है, उसके पहले की अवस्था है, जिससे कि वह विकसित होकर के अब वह आकार मानव का ही बनाएगा। यानी मानव के आकार का पूरा एम्ब्रियोलॉजी अगर देखते हैं तो हम एक छोटे से युग्मक से वहाँ से विकसित होते हुए आते हैं। लेकिन वह युग्मक है, वह अपने में एक इंफॉर्मेशन रखा है, एक सूचना रखा है, जिसके कारण वह एक आकार विकसित करता जाता है। वह स्वयं में ही एक आकार है। तो एक रज का भी एक आकार होता है और जो वीर्य है उसका भी आकार होता है, स्पर्म का भी आकार होता है। तो वह जो आकार है, वह आकारत्व जो है, वह अहंकार का स्वरूप है। तो वह आकारत्व जो हमारे, हमारी पहचान एक बनाता है, वह अहंकार कहलाता है, वही इसका अस्मिता का कारण है। तो उससे ही इंद्रियाँ विकसित होती हैं, यानी अहंकार ही इसका मूल है। अब इसके बाद क्या है? इसके बाद अन्वय है। ये अस्मिता हो गया, इंद्रियों का कारण जो अहंकार हो गया। अब अन्वय क्या है? अन्वय का अर्थ होता है तात्पर्य। अन्वय का होता है पीछे गमन करना। अन्वय अनु से बना हुआ है, तो अनुगमन करना, पीछे चलना। और आ, इसका अभिप्राय क्या है? तो यह जो अन्वय है, तो अब अब अहंकार से ये सब बना, ये तो समझ गया, लेकिन अहंकार किससे बना? अहंकार जो है महतत्व से बना है। महतत्व किससे बना? सत, रज और तम, ये गुण से। यानी इन इंद्रियों के पास जो गुण हैं, जो शक्ति है, जो इसका विशेष आकार है, जैसे आँखें इस तरह से गोल गोल करके इस तरह से आकार बनाए हुए हैं, कान का इस तरह से पर्दा बना है, इसमें जो शक्ति है, इसके जो गुण है, जो चरित्र है, जो स्वभाव है, <clears throat> इसकी इसकी जो कार्य प्रणाली है, तो अब इन सब का जो है सत रज तम गुण से संबंध है। तो सत रज तम जो गुण है वह इसके अन्वय कहे जाते हैं। वो पीछे पीछे आ जाते हैं। अन्वय मतलब यानी वो पीछे पीछे आ जाता है, वह छिपा हुआ है, बहुत सूक्ष्म है, वह पीछे पीछे इसके आ जाएगा। तो यह इसका अन्वय है इंद्रियों का। अब इसके बाद है अर्थवत्व। अर्थवत्व का अर्थ होता है कि आखिर यह है किस लिए, अर्थ, इसका प्रयोजन क्या है। तो इसका प्रयोजन क्या है? तो इन इंद्रियों का प्रयोजन क्या है? इन इंद्रियों का प्रयोजन भोग है। हम किसी चीज को पाना चाहते हैं तो उसका मुख्य उद्देश्य क्या है? हम भोगना चाहते हैं, हम रूप को जानना चाहते हैं, हम उसका उपयोग करना चाहते हैं। तो उसका जो प्रयोग है वह इसका अर्थ कहलाता है। तो एक तो प्रयोग, एक तो इसका प्रयोजन यह है कि हम उसके स्वरूप को, ऐसे रूप को जान जाते हैं और उसको हम भोगते हैं, उससे सुख दुख ये सब सब हमें मिलते हैं, उससे हमें अपने अस्तित्व को बचाने में, अपने अस्तित्व को समझने में सुविधा होती है। और दूसरा वह है अपवर्ग।
यानी इन इंद्रियों के माध्यम से, इन इंद्रियों का एक दूसरा तात्पर्य है कि हमारा वास्तविक स्वरूप क्या है, वह स्वरूप जिसमें कि कोई बदलाव नहीं होता है, वह ये इंद्रियाँ हमें वहाँ तक भी पहुँचा सकती हैं। तो एक तो है कि हमने भोग कर लिया, एक तो यह है, इसका विषय, इसका तात्पर्य है, इसका प्रयोजन यह है, यह इसी के लिए बना है। दूसरा यह किसके लिए बना है? यह इसके लिए बना है कि यह हमें हमारे सूक्ष्मतम तत्व तक पहुँचा सकता है, क्योंकि यह जो है व्हीकल है, यह वाहन है, यह साधन है, यह एक निरंतरता होती है कि ये जहाँ से चला है, जिधर से चला है, उसी ओर से उल्टी दिशा में अगर हम चल लौटते चले जाएँ तो यह हमें पहुँचा सकता है जहाँ से हम चले हैं, जहाँ हमारा मूल स्वरूप है। तो परमात्मा तक हमें हमें आत्मा तक पहुँचाने का यह जरिया बनता है। ये तो ये इंद्रियाँ कोई साधारण नहीं है, इन इंद्रियों के ज़रिए हम वहाँ तक जा सकते हैं। तो अब बात आती है कि कैसे, तो अब यहाँ है कि ये जिस क्रम में है, जैसे ग्रहण है, स्वरूप है, अस्मिता है, अन्वय है और अर्थवत्व है, तो ये जिस क्रम से है इसी क्रम में इन पर संयम करना है, यानी इस पर धारणा करनी है, इस पर ध्यान करना है और इसमें समाधिस्थ होना है। संयम का अर्थ यही होता है। तो इन पर संयम करना है, एक एक विषय पर संयम करना है। ग्रहण पर संयम करेंगे, फिर स्वरूप पर संयम करेंगे, फिर अस्मिता पर, फिर अन्वय पर, फिर अर्थवत्व पर, यानी इसके जो कौन विषय हैं उस पर संयम करेंगे। अलग अलग विषय पर अलग अलग इसकी प्रतिक्रियाएँ हैं, उस प्रतिक्रिया पर संयम करेंगे। कौन सी ऊर्जा लग रही है, कैसी ऊर्जा लग रही है, उस पर संयम करेंगे। और वो वो ऊर्जा कैसे आकार लिए हुए तो उस पर संयम करेंगे। फिर उस पर संयम करेंगे कि इसके गुण चरित्र कैसे हैं, ये किस विज्ञान से चल रहा है, इसके नियमों से चल रहा है। फिर संयम करेंगे कि किस चीज के लिए है यह, इसका प्रयोजन क्या है। इस पर जब हम संयम करेंगे तो क्या होगा, इंद्रिय जय होगा, यानी इंद्रियों के ऊपर जीत होगी, हमें हमारे मन के ऊपर जीत हो जाएगी। हम मन को जहां चाहेंगे वहां फोकस कर पाएँगे। हमें जो नेत्र इंद्रिय है या श्रोत्र इंद्रिय है, कान से सुनने की क्षमता या आंख से देखने की क्षमता थी या नाक से हमें सूंघने की क्षमता थी, इन सभी के ऊपर हमारी जीत हो जाएगी, इंद्रियों पर जीत हो जाएगी। यही इसका विषय है। और इंद्रियों के जीतने का क्या मतलब है, वह इसके अगले सूत्र में पतंजलि जी हमें बताएँगे। तो इसमें इतना ही। ओम।